ये अब्रिवान डिश्य सुधर्शा टिवारी ये वेल्कम बेक इन मा यूट्यूग चैनल तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आनेकेडमी के न्यू सेलेक्शन प्रोसर्सके बारे में जैसा कि आपको पहले का पता है कि पहले जो एजुकेटर थे उनके लिए selection का क्या procedure था कि आपको सबसे पहले login करना होता था unacademy के educator app पे देन उसके बाद आपको कुछ lesson upload करने होते थे वो verify होते थे उसके बाद आपको google form fill करना होता था अलग-अलग steps होते थे आपको अगर as a educator apply करना है और अगर as a doubt solving educator apply करना है तो आपको team से contact करना होता था जिसके लिए भी आपको login करना necessary होता था educator app को लेकिन अब क्या है आप login नहीं कर सकते unacademy के educator app को मतलब कोई भी x y z person directly यहाँ पे unacademy के educator app को login नहीं कर सकता है तो यहाँ पर सबसे पहरे हम यह समझते हैं कि unacademy में जो hiring होती है वो दो टाइप की hiring होती है पहली एक educator की दूसरी doubt solving educator की educator डो टाइप के होते है special educator एंड उसके बद वो promote होते हैं और क्या बनते है plus educator बनते है ठीक है फिर second आपकी जो hiring होती है वो doubt solving expert की होती है doubt solving educators की होती है मतलब उनका काम क्या होता है simply कि उनके उन्होंने जिस subject के लिए apply किया है उस subject से related होना उनके पास questions आते हैं और उन्हें उन questions से related video upload करने होते हैं ये होता है doubt solving educator so present time पे unacademy में जो hiring है जो vacancies है totally close चल रही है वहाँ पर ना तो educator की vacancy है ना ही doubt solving की educators की vacancy है तो simply अगर आपको apply करना है तो क्या करना होगा तो यहाँ पे जो unacademy है अगर आप किसी दूसरे platform में teach कर रहे हो याप YouTube में पढ़ा रहे हो याप विदानतों में पढ़ा है कहीं भी आप अगर teach कर रहे हो तो अगर unacademy को आपकी teaching skill अच्छी लगती है तो unacademy selected teachers को एक invitation link भेजता है unacademy यहाँ पे जो educators होते हैं उनको क्या करता है खुद ही invite करता है और उसके बाद वही procedure उनके लिए होता है जो पहले का procedure था लेकिन invite करने के बाद वो unacademy के educator app पे login कर पाते हैं यह तो था procedure अगर आप unacademy में teach करना चाहते हो उसके लिए कि आपको एक दूसरे platform में पढ़ाना पड़ेगा ठीक है दूसरा अगर आप doubt solving expert बनना चाहते हो तो simply यहाँ पे आपको एक mail दिख रहा होगा अगर आप यहाँ पे unacademy में as a doubt solving expert करना चाहते हो तो simply आपको यहाँ पे अपना resume जो है आपको mail कर देना है जब भी doubt solving educator की वेकेंसी उनके पास होगी वो आपको contact कर लेंगे आज के इस वीडियो में इतना ही खोप आपको यह वीडियो informative लगा होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को subscribe करें वीडियो को share करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसी information के साथ तब तक के लिए धन्यवाद